Welcome to my channel. आज हम पढ़ेंगे ह्यूमन इन्वायरमेंट, ह्यूमन की कैसे सेटलमेंट होती है, transport क्या है कि transport मतलब कम्यूट कैसे करते हैं ह्यूमन लोग, मतलब इंसान कैसे कम्यूट करते हैं या कैसे ट्रांसफॉर्मेशन हुई है transport सिस्टम में, और communication कैसे इवॉल्व हुई है, आज का communication कैसा है, पहले का communication कैसा है, वो सब के बारे में हम देखेंगे। तो आज हम देखेंगे इंट्रोडक्शन क्या है, transport, various types of transport और communication. चलिए स्टार्ट करते हैं इंट्रोडक्शन से। अब हम जो पहले इंसान रहते थे ना, फॉरेस्ट में रहते थे, उनका ऐसे कोई पर्टिकुलर सेटलमेंट नहीं होता था। वो क्या करते थे, फॉरेस्ट में ही खाते थे, वहीं पे वो ग्रो करते थे फॉरेस्ट को, और मतलब प्लांट्स लगाते थे, उनको पूजते थे। और मतलब वो लोग ना ऐसे क्या करते थे, उनके लिए सन भी गॉड था, ट्रीज भी गॉड थे, वाटर भी गॉड था जैसे आपने सुना होगा, और एयर भी गॉड था, इंद्रदेव हो गए, सूर्यदेव हो गए, ये सब पुराने लोगों के ज़माने से हम लोग पूजते आए हैं। आज भी हम क्या करते हैं, हम लोग सुबह को पूजा करते हैं तो हम सूर्य देवता को पानी देते हैं, हम लोग ट्रीज़ की पूजा करते हैं ऑन वेरियस ओकेजन्स, हम लोग कुछ जैसे गंगा स्नान होता है तो हम गंगा जी की पूजा करते हैं। ये सब आज भी हम कनेक्टेड हैं इस सब चीज़ों से, लेकिन बहुत वेरिएशंस आ गई हैं। ऐसे ही सेटलमेंट्स में भी वेरिएशन आ गई है। पहले लोग ट्रीज़ वगैरह पे रहते थे, केव्स के अंदर रहते थे, लेकिन आज उनके पास परमानेंट घर हो गए हैं। लेकिन वो परमानेंट घर का मतलब लॉजिक क्या है, परमानेंट घर कब आने शुरू हुए? परमानेंट घर जब आने शुरू हुए जब उन्होंने क्रॉप्स उगाना स्टार्ट किया, जब उनके पास सरप्लस आने लगा। पहले क्या था कि जितना वो लोग थे उतना ही वो लोग खा, मतलब जितना अगर यहाँ पे एक एप्पल है तो एक एप्पल में अगर चार लोगों का सफिशिएंट है तो चार लोग ही थे, तो वो चार लोग एक एप्पल उगाते थे और खा लेते थे। लेकिन क्रॉप्स ग्रो होने लगी ऑन लार्ज स्केल, सरप्लस आने लगा तो उनको चार एप्पल मिलने लगे। चार एप्पल में चार लोग, मतलब चार एप्पल चार लोगों के लिए ज़्यादा होने लगे थे, तो उन्होंने ना ये काम स्टार्ट कर दिया और सेटलमेंट स्टार्ट कर दी। तो सेटलमेंट जब इंसान स्टार्ट करेगा तो सबसे पहले क्या देखा देखेगा, आइडियल साइट क्या होगी। साइट मतलब जहाँ पे हम लोग देखेंगे कि यहाँ पे हमें सेटल होना है कि नहीं होना। तो हमें क्या चाहिए, वहाँ का क्लाइमेट अच्छा चाहिए, वहाँ ज़्यादा एक्सट्रीम ठंडा ना हो, एक्सट्रीम गर्म ना हो, वहाँ का क्लाइमेट अच्छा चाहिए, वहाँ आसपास वाटर का रिसोर्स हो कि आसपास रिवर्स हैं, आपको सोर्स ऑफ वाटर मतलब आपको अगर कल्टीवेट करना है तो सोर्स ऑफ इरिगेशन आराम से मिल जाए। तो आपको लैंड लैंड मिलना चाहिए कि वहाँ पे अवेलेबिलिटी ऑफ लैंड अच्छी होनी चाहिए, और फर्टाइल सॉइल, फर्टाइल सॉइल मिलेगा तो आप अच्छे से कल्टीवेशन कर पाओगे। कल्टीवेट करोगे तो अच्छे से, मतलब वाटर चाहिए तभी कल्टीवेट करोगे। मतलब ये चारों चीज़ आपस में डिपेंडेंट होती हैं और यही चारों चीज़ बेसिक चीज़ें होती हैं कि आप एक आइडियल साइट कैसे चूज़ कर सकते हो अपने रहने के लिए, अपनी सेटलमेंट के लिए कौन सी आइडियल साइट होगी। तो वो ये चारों चीज़ आपको मतलब ध्यान में रखनी चाहिए। तो जब ये चारों चीज़ मिली तो अगर आप, हमने अभी पढ़ा था कि प्लेन्स क्या होता है, माउंटेन्स क्या होता है, तो जो प्लेन्स की कंडीशन होती है वो इन चारों चीज़ को सेटिस्फाई करेंगी। वहाँ पे क्लाइमेटिक कंडीशंस भी नॉर्मल होती हैं, एक्सट्रीम कोल्ड नहीं होता, एक्सट्रीम हॉट नहीं होता। वाटर अवेलेबिलिटी अच्छी है क्योंकि वहाँ पे गंगा है, गंगा का पूरा सिस्टम है, यमुना है, तो ये सब वाटर अवेलेबिलिटी ठीक है वहाँ पे, फर्टाइल सॉइल भी है और लैंड अवेलेबिलिटी भी अच्छी है। लेकिन आज के टाइम पे क्या हो रहा है, इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन हो रही है कि लैंड की अवेलेबिलिटी कम होती जा रही है। एनसीआर एरियाज़ में जाओगे तो आप लोग देखोगे कि इतना ज़्यादा लोग घिचपिच घिचपिच में रह रहे हैं, मतलब डेंसिटी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, पॉपुलेशन डेंसिटी बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम बढ़ गई है एनसीआर में, यूपी में, बिहार में, इन इन तीन जगह बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी है। पॉपुलेशन डेंसिटी मतलब कि बहुत क्लोजली स्पेस्ड है सब, ऐसा नहीं है कि बहुत वास्ट एरियाज़ में घर बने हुए हैं, बहुत छोटे छोटे घर हैं, बहुत क्लोजली बने हुए हैं, तो पॉपुलेशन डेंसिटी ऐसे लोग ऐसी जगहों पे बहुत ज़्यादा है। तो ये सब चीज़ें मेन बेसिक चीज़ें होती हैं। फिर क्या हुआ, फिर हमारी ट्रेड बढ़ने लगी, जब हमारे पास सरप्लस आने लगा तो ट्रेड करने लगे लोग। जब वो ट्रेड करेंगे तो उन्हें मतलब ट्रेड करने के लिए कुछ तो चाहिए ना कि मतलब वो सामान इधर से उधर कैसे लेके जाएंगे, तो जब वो सामान के लिए चाहिए तो transport सिस्टम आ गया। वो transport सिस्टम जब आया, जब हमारा व्हील का इन्वेंशन हुआ। व्हील के इन्वेंशन से पहले लोग आपस में ही ऐसे ही एनिमल के ऊपर रख लेते थे डायरेक्ट, या फिर अपने आप ही कैरी करते थे। तो सेटलमेंट होने लगे। सेटलमेंट भी दो तरीके के होते हैं, एक होता है टेम्परेरी और एक होता है परमानेंट। टेम्परेरी क्या हो गया कि आप कुछ लिमिटेड पीरियड में ही वहाँ सेटल हो रहे हो। जैसे कि क्या होता है, कुछ ट्राइब्स होती हैं, वो क्या करती है, अगर वो माउंटेन्स में रहती है मोस्टली, तो वो ट्राइब्स क्या करती हैं, जब बहुत ठंडा होता है तो वो वैलीज़ में आ जाती है नीचे उतर के, और जब गर्मी होती है तो वो माउंटेन्स में चली जाती हैं। तो इनको बोलते हैं टेम्परेरी सेटलमेंट। परमानेंट सेटलमेंट तो जैसे अपन लोग रहते हैं कि हम एक घर पे, एक जगह पे घर बना लेते हैं और उसी में ही रहने लगते हैं, तो फिर वो हो गए हमारी परमानेंट सेटलमेंट। तो दो तरीके की सेटलमेंट पड़ी, टेम्परेरी और परमानेंट। अब जो टेम्परेरी है उसमें ना एक प्रैक्टिस होती है, लोग करते हैं ट्रांस ह्यूमन्स की। ये क्या होता है, लोग मूव करते हैं सीजनली। मैंने अभी बताया था हॉट या कोल्ड हो गया तो लोग मूव करते हैं। और वो पता क्या, अब उनके पास, उन ट्राइब्स के पास ना एनिमल्स होते हैं अपने, लाइक गोट हो गई, शीप हो गई, ऐसे एनिमल्स होते हैं जो ग्रेजिंग एनिमल्स होते हैं। तो वो क्या करते हैं, वो ना पास्चर्स ढूंढते हैं कि जहाँ अच्छे पास्चर्स मिल जाएंगे, पास्चर्स ऑफ लैंड, वहाँ पे वो अपने एनिमल्स को लेके उतर जाते हैं और वहाँ उन्हें ग्रेज कराते हैं। और फिर जब थोड़े टाइम बाद वो वहाँ के पास्चर्स क्लियर हो जाते हैं, वो फिर से अपनी पुरानी लोकेशन पे शिफ्ट हो जाते हैं। अगर मौसम चेंज हो जाता है, अगर नहीं होता है तो वो न्यू पास्चर्स ढूंढते हैं। तो ट्रांस ह्यूमन्स एक प्रैक्टिस है, ये ट्राइब्स प्रैक्टिस करते हैं मोस्टली, तो इसके बारे में आप याद रखना।
अब दो तरीके की सेटलमेंट और होती हैं। एक तो हो गई टेम्परेरी, एक हो गई परमानेंट, फिर एक आती है रूरल रूरल और एक आती है अर्बन। रूरल मतलब हो गई गाँव वाली, अर्बन हो गई टाउन और सिटीज़ वाली। अब लेकिन हम ऐसे क्लासीफाई कैसे करेंगे? रूरल में क्या होता है? रूरल सेटलमेंट्स में सब लोग ना बेसिक बेसिक एक्टिविटीज़ में, प्राइमरी एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होते हैं। प्राइमरी एक्टिविटीज़ कौन सी हो गई? एग्रीकल्चर करना, फिशिंग करना, फॉरेस्ट्री करना, क्राफ्ट वर्क करना, ये सब प्राइमरी एक्टिविटी हो गई। तो जब ये लोग प्राइमरी एक्टिविटी करते हैं तो इनको रूल रूरल सेटलमेंट में इंक्लूड करते हैं। अब रूरल भी दो तरीके की होती हैं। एक होती है कॉम्पैक्ट, जैसे कि ये ये बहुत ज़्यादा आसपास में लोग गिच पिच गिच पिच में रह रहे हैं, बहुत ज़्यादा कॉम्पैक्ट है, क्लोजली बिल्ट एरिया है। और एक होती है स्कैटर्ड। स्कैटर्ड में देखो बहुत स्पेस है, एक घर यहाँ है, एक यहाँ है, फिर इतना गैप है, तो ये हो गई हमारी स्कैटर्ड। स्कैटर्ड मोस्टली क्या होगा, पहाड़ों पे मिलेगी आपको, क्योंकि वहाँ आप लगातार ऐसे घर नहीं बना सकते, देख के बनाने पड़ते हैं। और फ्लैट लैंड पे क्या मिलेंगी आपको, क्लस्टर्ड, कॉम्पैक्ट, मतलब क्लस्टर्ड भी बोल सकते हो, कॉम्पैक्ट भी बोल सकते हो। तो ये सब आपको मिलेगी आपको फ्लैट लैंड पे, और ये आपको मिलेंगी माउंटेन्स पे। तो दोनों में यही फ़र्क होता है कि आ, आ, मतलब आपस में स्पेसिंग कैसी है। दो तरीके की सेटलमेंट और हो गई। फिर एक होती है कि रूरल एरियाज में ना लोग बहुत सारे तरीके के घर बनाते हैं कि एनवायरनमेंट जैसा होता है उसके अकॉर्डिंग। अगर बहुत ज़्यादा हैवी रेनफॉल होती है ना तो स्लैंटिंग रूफ वाले घर बनाते हैं ऐसे कि यहाँ पे पानी आएगा पानी आएगा तो ये सारा स्लाइड होके नीचे गिर जाएगा। और जहाँ पे ना पानी बहुत ज़्यादा रुक जाता है, जैसे बारिश हुई पानी रुक गया, तो वहाँ पे ना लोग ऐसे स्टिल्ट्स पे घर बनाने लगते हैं ताकि आराम से मतलब पानी घर में ना घुसे, आराम से वो लोग अपना घर में चले जाएं। और फिर एक आते हैं कि बहुत ज़्यादा गर्मी से बचने के लिए थैश्ड रूफ वाले घर, ये काउडंग वगैरह से मिलके बनते हैं। तो ये थैश्ड रूफ वाले घर इसलिए बनाते हैं ताकि बहुत ज़्यादा गर्मी से बच सकें। और इसमें ना लोकल मटेरियल यूज़ हो जाएगा, जैसे कि स्ट्रॉ हो गई, क्ले हो गई, बाहर से मटेरियल नहीं लाना पड़ता। और जो फिर टाउन्स होते हैं, टाउन्स में तो नॉर्मली आपको जैसे घर होते हैं सारे वैसे ही मिल जाएंगे। और यहाँ पे क्या होता है, लोग मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटीज़ और सर्विसेज में ज़्यादा इन्वॉल्व होते हैं। पहले वाले जो रूरल होते हैं वो तो प्राइमरी में इन्वॉल्व होते हैं, और जो अर्बन वाले होते हैं वो मैन्युफैक्चरिंग में और सर्विसेज में इन्वॉल्व होते हैं। मैन्युफैक्चरिंग मतलब जैसे प्राइमरी मतलब उन्होंने एक टमाटो उगाया, टमाटो अब मैन्युफैक्चरिंग में केचप बनने के लिए आ गया, तो मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटीज़ में ये होगा कि वो उसका केचप बन गया, प्रोसेसिंग हो गई। सर्विसेज क्या हो गई, अगर हमें वो केचप बेचना है तो हमें उसका एडवर्टीजमेंट कराना पड़ेगा, या उसको सप्लाई करना पड़ेगा तो वो सप्लाई करने के लिए हमें कम्युनिकेट करना पड़ेगा तो वो वाली वो वाली चीज़ें जो आ गई वो सर्विसेज में आ गई। बेसिक क्या होता है कि प्राइमरी और मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटीज़ और ये सर्विसेज वाली एक चेन की तरह है कि मतलब अगर कोई चीज़ हमने बनाई प्राइमरी में, फिर उसको सेकेंडरी में हमने उसको प्रोसेसिंग कर दी तो अगर हम उसको अच्छे से बेचना है तो हम उसमें सर्विसेज का यूज़ करते हैं। अब हमारा फ़र्स्ट टॉपिक है transport. अब transport क्या है? transport वही है जिसकी वजह से पीपल और गुड्स एक जगह से दूसरी जगह मूव करते हैं। अब पुराने ज़माने में तो लोग या तो खुद वॉक करते थे या फिर एनिमल्स का यूज़ कर सक, करते थे कि अब उनका सामान लेके जाए दूर दूर तक तो उसमें तो बहुत मतलब बहुत घंटे क्या मतलब अगर आपको लॉन्ग डिस्टेंस पे जाना है तो दिन भी लग जाते थे, बहुत दिन भी लग जाते थे। फिर व्हील का इन्वेंशन हुआ, व्हील का इन्वेंशन हुआ तो तब भी लेकिन एनिमल्स यूज़ होते रहे। एनिमल्स तो इवन आज भी यूज़ होते हैं ट्रांसपोर्टेशन के लिए, आपको हॉर्स मिल जाएगी, काउ मिल जाएगी, बफेलो मिल जाएगी, तो ये सब तो स्टिल आज भी, आज के टाइम पे भी यूज़ होते हैं, डंकीज यूज़ होते हैं, तो ये सब आज भी यूज़ होते हैं। तो लेकिन व्हील के इन्वेंशन से हमें और भी चीज़ें मिल गई, जैसे हमें व्हील इन्वेंट हुआ तो हमारी कार बन गई, ट्रेन बन गई, एरोप्लेन बन गए। तो व्हील के इन्वेंशन से चीज़ें चेंज तो हुई हैं, लेकिन आज भी हम बुलक कार्ट्स और ये सब यूज़ करते हैं। तो ट्रांसपोर्टेशन में भी बहुत ज़्यादा चेंजेस आए हैं, लेकिन ऐसे नहीं है कि सारी चीज़ें गायब हो गई हैं, अभी भी हम लोग एनिमल्स का यूज़ कर रहे हैं। पहले तो एक कंट्री से दूसरी कंट्री जाने के लिए बहुत मंथ्स लग जाते थे, या तो हम सी रूट लेते थे या लैंड रूट। अब क्या होता है, एरोप्लेन आ गए हैं, एरोप्लेन से आप छः घंटे, आठ घंटे, दस घंटे ऐसे all over the world travel कर सकते हो। अगर आप छः सात घंटे में अब इंडिया से यूरोप पहुँच सकते हो, इंडिया जिसमें कि यहाँ है, यूरोप यहाँ है, तो आप छः छः से आठ घंटे में यूरोप पहुँच सकते हो। पहले ऐसा नहीं होता था। इससे टाइम भी बचता है और एनर्जी भी बचती है। अब हमारे जो मेजर मीन्स ऑफ transport में first major means of transport है वो है रोडवेज। रोडवेज तो मतलब नॉर्मल है, उसमें क्या ही समझाना है। तो ये सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला transport है। आप भी नॉर्मली शॉर्ट डिस्टेंस पे जा रहे हो, लॉन्ग डिस्टेंस पे जा रहे हो, ज़्यादा लॉन्ग पे जाते हो तो ये और मीन्स देखते हो। लेकिन अगर आपको अराउंड थ्री हंड्रेड किलोमीटर जाना है, कोई कोई तो मतलब ऐसा होता है कि बाय रोड ही ट्रैवल करना पसंद करता है, कोई कोई ऐसा होता है हंड्रेड किलोमीटर तक ट्रैवल कर लेगा, उसके बाद वो ट्रेन बाय ट्रेन चला गया, और अगर फर्दर ऐसे हो गया फाइव हंड्रेड प्लस किलोमीटर्स हो गए तो बाय एरोप्लेन चले गए। तो रोडवेज़ लेकिन सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला मीडियम है। डेली डेली यूज़ में भी रोडवेज़ ही यूज़ होता है। कौन सा आप लोग ट्रेन और ये सब में रोज़ बैठ रहे हो। तो अब रोड दो तरीके की होती है, एक होती है मेटल रोड और एक होती है अनमेटल्ड। मेटल रोड ये हो गई जो एक प्रॉपर बनी हुई रोड है, और ये हो गई अनमेटल्ड, ये उसको बोलते हैं कच्चा रोड। ये मोस्टली विलेजेस में मिलेंगी या माउंटेन्स पे भी मिल जाती हैं, पर अब तो बहुत डेवलपमेंट हो गया, रेयरली देखने को मिलेंगी। और मेटल रोड तो आपको हर जगह देखने को मिल जाएगी।
तो दो तरीके की रोड हो गई, पक्का और कच्चा रोड। और प्लेन्स में ज़्यादा डेंस नेटवर्क होता है रोड का एज़ कंपेयर टू माउंटेन्स या डेजर्ट्स। और जो हमारा जो मनाली और लेह हाईवे है ना हिमालयन माउंटेन्स में, वो one of the highest roadways in the world है, मतलब बहुत हाई एलिवेशन पे बना हुआ है। आजकल तो रोड्स अंडरग्राउंड भी बनने लगती हैं, उनको हम सबवेज बोल देते हैं या अंडर पार्ट अंडर पाथ्स बोल देते हैं, या फिर अगर हम ओवर मतलब रोड के ऊपर से बनाते हैं तो उसको हम फ्लाईओवर बोल देते हैं। आजकल फ्लाईओवर्स तो बहुत कॉमन हो गए हैं, फ्लाईओवर के थ्रू हम लोग आसानी से फ्लाई मतलब जो मेन ट्रैफिक होता है उसको कंपास करके ऊपर से ही निकल लेते हैं, तो फ्लाईओवर्स भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहते हैं। अब नेक्स्ट है रेलवेज। अब रेलवेज क्या करता है, ये बहुत ज़्यादा हैवी गुड्स और पीपल को लॉन्ग डिस्टेंस पे ले जाता है, क्विकली भी और चीपली भी। मेन जो टर्म है वो है चीपली, क्योंकि जो रोडवेज है उसमें ज़्यादा खर्चा आता है as compare to railways. Railways में आ, कम खर्चा आता है और हम लोग काफ़ी दूर तक जा सकते हैं। अब एक ट्रेन है Xining to Lhasa in China, ये ना आपको four thousand metre above sea level देखने को मिलेगी, मतलब इतनी हाइट पे है। इसका जो हाईएस्ट पॉइंट है वो है five zero seven two metre, इतनी हाइट पे ये रोड रेल बनी हुई है। सोचो तो हमने कितना डेवलपमेंट कर लिया कि हम इतनी हाइट पे भी रेलवेज बना चुके हैं। और रोडवेज में भी हम लोग बहुत सारे हाईवेज बना रहे हैं, एक्सप्रेसवेज बना रहे हैं। सबसे बड़ा जो है वो है golden quadrilateral, golden golden quadrilateral. ये ना चार मेजर सिटीज़ को कनेक्ट कर रहा है। दिल्ली, दिल्ली हो गया हमारा नॉर्थ में, ईस्ट में हो गया हमारा कोलकाता ईस्ट में, साउथ में हमारा हो गया चेन्नई, और फिर यहाँ हो गई मुंबई। ये हमारा ऐसे कनेक्ट कर रहा है। तो ये गोल्डन क्वाड क्वाड्रिलेटरल है या फिर गोल्डन क्वाड भी बोल देते हैं। ये काफ़ी बड़ा अच्छा का मतलब अच्छा सिस्टम बन रहा है एक्सप्रेसवे का। तो अब बहुत ज़्यादा मतलब गवर्नमेंट ने, इस गवर्नमेंट ने बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट किया है रोड पे, बहुत अच्छे फ्लाईओवर्स, बहुत अच्छी रोड्स, बहुत एक्सप्रेसवेज बन गए हैं। बहुत अच्छा मतलब आप एक्सप्रेस वे पे ट्रैवल कर रहे हो तो आपका बहुत टाइम बच जाता है, आप आराम से कम्यूट कर सकते हो। अब जो स्टीम इंजन रेलवेज़ का कैसे इन्वेंशन हुआ अच्छे से, जब स्टीम इंजन आया, स्टीम इंजन से पहले रेलवेज़ नहीं हुआ थे, होते थे। स्टीम इंजन आया, इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन आया, इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन हुआ तो मास प्रोडक्शन होने लगा, स्पीड डेवलपमेंट होने लगा। जिस अब उसके बाद स्टीम इंजन के बाद डीजल और इलेक्ट्रिक इंजन आ गए हैं। अब क्या हो रहा है कि सरकार बोल रही है 2030 तक सारी रेलवेज़ को हम इलेक्ट्रिक बना देंगे, वो देखते हैं होता है कि नहीं होता है, लेकिन अभी मतलब डेवलपमेंट चल रहा है। आजकल तो सुपर फास्ट ट्रेन्स आने लगी हैं, मेट्रो रेल आने लगी है, ये सब रेलवेज़ के पार्ट ही हैं। एडवांस टेक्नोलॉजी आने लगी है। अब तो डिफ़िकल्ट डिफ़िकल्ट एरियाज में भी जैसे माउंटेन्स हैं वहाँ पे भी आराम से रेलवेज चल सकती हैं, क्योंकि इतना ज़्यादा डेवलपमेंट हो गया है।
और जो इंडिया का रेलवे नेटवर्क है वो इतना ज़्यादा बड़ा है कि इसको एशिया में लार्जेस्ट बोलते हैं। लार्जेस्ट नेटवर्क रेलवे नेटवर्क है इन एशिया इंडिया का। फिर नेक्स्ट है वाटरवेज। वाटरवेज जो होता है वो बहुत चीपेस्ट है सब, मतलब इन तीनों में सबसे ज़्यादा चीपेस्ट वाटरवेज है। और यहाँ पे हैवी और बल्कि गुड्स भी आप बहुत लॉन्ग डिस्टेंस पे ले जा सकते हो। अब इसमें भी ना दो तरीके के होते हैं, एक होते हैं इनलैंड, इनलैंड मतलब हो गया within the country, within country, और एक होता है सी रूट्स। सी रूट्स हो गया आउटसाइड द कंट्री. अब जो इनलैंड वाटरवेज होते हैं वो इनलैंड रिवर सिस्टम को कनेक्ट करते हैं, जैसे गंगा ब्रह्मपुत्र रिवर सिस्टम हो गया, या फिर एक नाइल रिवर है अफ्रीका में, वो आपस में कनेक्ट हो जाती हैं, वो inland waterway, water inland waterways हो गए। अब जो सी रूट्स हैं वो एक कंट्री से दूसरी कंट्री तक ले जाते हैं। तो मेजर सी पोर्ट्स देख लेते हैं एक बार। ये देखो Rio de Janeiro major sea port, ये सब मेजर सी पोर्ट्स हैं। रॉटरडम का हो गया, पोर्ट सैड हो गया, सिंगापुर हो गया, यहाँ पे मुंबई हो गया हमारा, हांगकांग, ये सब मेजर सी पोर्ट्स हैं। ये आपस में कनेक्ट करते हैं तो इसको सी रूट्स बोल देते हैं। नेक्स्ट है एयरवेज। एयरवेज जो है ये फास्टेस्ट वे ऑफ transport है, लेकिन ये थोड़ा एक्सपेंसिव पड़ता है क्योंकि इसकी जो फ्यूल्स है उसका बहुत हाई कॉस्ट होता है। लेकिन ये इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा करता है अगर वेदर अच्छा ना हो, अगर बारिश हो जाए, फॉगी हो जाए, स्टॉर्म्स आने हो, तो हमारी जो एयर की फ़्लाइट्स होती हैं वो ना मतलब शिफ्ट हो जाती हैं, वो कैंसिल होकर शिफ्ट हो जाती है। तो इसमें ये नहीं है कि जैसे अगर हमारा रोड है हम रोड पे कभी भी ट्रैवल कर सकते हैं, ट्रेन है ट्रेन में कभी भी ट्रैवल कर सकते हैं, लेकिन एयर ट्रैफिक और जो वाटरवेज है उसमें वेदर का बहुत ज़्यादा पॉइंट्स रहते हैं कि हमें कब चलना चाहिए कब नहीं चलना चाहिए। और ये एयरवेज ही ऐसा मीन्स ऑफ transport है जो एक आपको कहीं पे भी पहुंचा सकता है कि जहाँ पे आपकी रोड भी नहीं जा सकती, जहाँ आपकी रेल भी नहीं जा सकती, जहाँ आपका वाटरवेज भी नहीं जा सकता। तो एक एयरवेज ही ऐसा ऐसा सिस्टम है जहाँ पे आ, मतलब कुछ भी नहीं जा सकता, वहाँ पे भी एयरवेज जा सकता है, जिसकी वजह से अभी हमने कोविड में बहुत ज़्यादा हेलीकॉप्टर्स वगैरह का यूज़ करा लोगों को बचाने के लिए, दवाइयाँ पहुँचाने के लिए। कहीं पे कैलेमिटीज़ आ जाती हैं, जैसे अर्थक्वेक आ गया, सुनामी आ गई, वहाँ पे भी हम फूड, वाटर, क्लोथ्स, मेडिसिन ये सब डिस्ट्रीब्यूट करते हैं ताकि लोगों को हेल्प हो सके। अभी मेजर एयरपोर्ट्स दे, दे रखे हैं, जैसे लंदन हो गया, पेरिस हो गया, या इंडिया में न्यू दिल्ली, मुंबई, केप टाउन, तो ये major airports of the world दे रखे हैं। नेक्स्ट है communication. communication क्या होता है? communication मतलब हम अपने मैसेज दूसरों को कैसे प्रोवाइड कर रहे हैं। अब मैं आपसे एक तरीके से कम्युनिकेट कर रही हूँ, मैं अपनी चीज़ें आपको बता रही हूँ कि मैं इसके बारे में क्या सोचती हूँ।
लेकिन communication ऐसा नहीं होता कि मैं मैं अगर बता रही हूँ और आप कोई रिस्पॉन्स नहीं कर रहे तो वो प्रॉपर communication नहीं हुआ। Communication जो प्रॉपर होगा वो तब होगा जब मैं आपको बता रही हूँ और आपको कुछ नहीं समझ में आ रहा तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता रहे हो और फिर हम आपस में कन्वे कर रहे हैं, हम एक दूसरे को अपनी चीज़ें बता रहे हैं, तब communication प्रॉपर होगा। अभी तो मैं सिर्फ आपको समझा रही हूँ, तो आप जब कन्वे करोगे अपने मैसेजेस भी, वो एक प्रॉपर communication होगा। जैसे कि अगर आप दो लोग हैं, वो आपस में बात कर रहे हैं और एक लोग बोले जा रहा है बोले जा रहा है, दूसरा कोई रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा, तो this is not a communication. जब तक दोनों आपस में रिस्पॉन्ड नहीं करेंगे तब वो प्रॉपर communication होगा। अब communication भी पहले क्या होता था, आपने सुना होगा गाना कबूतर जा जा जा, तो वो सब इसलिए क्योंकि पहले हम उसको as a means of communication use करते थे, हम कबूतर के थ्रू अपने लेटर्स भेजते थे। लेकिन अब कितना ज़्यादा एडवांसमेंट हो गया है, इंफॉर्मेशन रिवोल्यूशन आ गया है, इतने ज़्यादा डिफरेंट मोड्स ऑफ communication आ गए हैं। अब क्या होता है कि सिर्फ बात करने के लिए communication नहीं होता है, अब हमें अपने आप को पढ़ाने के लिए communication का यूज़ कर रहे हैं। जैसे मैं आपको पढ़ा रही हूँ, आप फ़ोन से पढ़ रहे हो, तो वो एक काइंड ऑफ communication का मोड हो गया। आप एंटरटेनमेंट करते हो, आप अब टीवी बहुत रेयरली यूज़ करते होंगे, आप अपने फ़ोन में हॉटस्टार का आपने सब्सक्रिप्शन ले रखा है, नेटफ्लिक्स का ले रखा है, तो वो आपको एंटरटेन कर रहे हैं, तो वो भी एक तरीके का communication हो गया। फिर हो गए न्यूज़पेपर्स हो गए, वो भी एक फॉर्म ऑफ communication है, रेडियो, टेलीविज़न। तो अब हम इस इन सब communication से बहुत सारी जनता को कम्युनिकेट कर पाते हैं, जिसकी वजह से इसको हम मास मीडिया भी बोलते हैं कि मास मीडिया मतलब कि हम बहुत लार्ज स्केल लोगों को कम्युनिकेट कर पा रहे हैं, तो कम्युनिकेट कर पा रहे हैं तो उसको मास मीडिया भी बोल देते हैं। अब जो communication में रिवोल्यूशन आया उसकी वजह से अब सैटेलाइट्स आने लगी हैं। अब सैटेलाइट सैटेलाइट्स के थ्रू अब फास्टेस्ट communication बहुत फास्टेस्ट मोड पे हो जाएगा। अगर आप इंडिया में हैं और आपको किसी यूएसए में बंदे से बात करनी है तो आप इजीली कर सकते हो। वो क्यों कर सकते हो? क्योंकि सैटेलाइट सिस्टम है, स्पेस में हमारे सैटेलाइट सिस्टम है, इसकी वजह से हम कम्युनिकेट कर पाते हैं। सैटेलाइट ने हमें ये भी हेल्पफुल कर दिया है कि यहाँ पे फॉरेस्ट में अगर कहीं कौन सा रिसोर्सेज है तो हम सैटेलाइट से देख सकते हैं, कहाँ पे ऑयल मिलेगा या कहाँ पे कितना ज़्यादा अंडरग्राउंड वाटर है, कहाँ पे कितनी मिनरल्स हैं, कहाँ पे डिजास्टर आना आ सकता है, वो उसकी वार्निंग के लिए भी सैटेलाइट सिस्टम यूज़ कर सकते हो। अब तो वो कबूतर जा जा वाला ज़माना चला गया है, लेटर्स का ज़माना चला गया है, अब तो डायरेक्ट ईमेल हो जाता है, जीमेल पे ईमेल डाल दो, व्हाट्सएप आ गया है, टेलीग्राम आ गया है, इतनी सारी ऐप्स आ गई हैं, तो ये इंस्टाग्राम आ गया है, तो फिर अब टेलीफोनिक communication तो सेलुलर फ़ोन से ही होने लगा है। अब आपको नॉर्मल वैसे वाले फ़ोन नहीं मिलेंगे टेलीफोनिक जो पहले मिलते थे, अब तो सबके पास एंड्रॉयड फ़ोन्स या आईफोन्स ये सभी मिलेंगे। तो ये सब क्या हो गया है, इंटरनेट आ गया, इंटरनेट की वजह से बहुत ज़्यादा रिवोल्यूशन हो गया है। ऊपर से डिजिटल इंडिया का कॉन्सेप्ट आ गया है सरकार का, उसके बाद से तो पेमेंट्स भी डिजिटली होने लगी हैं। तो communication ने हमारी लाइफ बहुत इजीली इजी बना दिया। हम घर पे बैठ के किसी के भी टिकट्स बुक कर सकते हैं, खाना बना मंगा सकते हैं, कोई भी वीडियो देख के खाना बना सकते हैं। अगर आपको वीडियो भी मतलब कुछ खाना भी नहीं बनाना था तो भी आप बना सकते हैं।
तो ये देखो old means of communication pigeon with letter letter box अब आजकल मोबाइल फ़ोन है टेलीविज़न है, ये तो बहुत कम मिलेगा टेलीफोन रेडियो है न्यूज़पेपर है ईमेल है, ये भी कम लोग सुनते हैं, लेकिन सुनते हैं जिनको शौक होता है। लेकिन आजकल बहुत सारे मीन्स ऑफ़ communication आ गए हैं। चलिए आज के क्वेश्चन आंसर देखते हैं। Which is not a means of communication telephone books table which type of road is constructed under the ground flyover expressway subways which mode of transport is most suitable to reach an island ship train car which vehicle does not pollute the environment cycle bus aeroplane match the following है, आप देख लेना, ये चार इधर है, ये पाँच इधर है। कमेंट बॉक्स में मुझे आंसर बताइएगा। अभी एक लास्ट वीडियो के क्वेश्चन है mosses and lichens are found in tundra vegetation thorny bushes are found in hot and dry desertic climate. The in tropical evergreen forest one of the common animal is monkey. One important variety of coniferous forest is pine. Steppe grassland is found in Central Asia. Thank you for watching my video. अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज का मैच द फॉल कल वाला मैच द फॉलोइंग देख लेते हैं। वॉलरस क्या है? एक पोलर एनिमल है। पोलर मतलब पोलर रीजन्स में पाया जाता है। सिदार क्या है? एक सॉफ्टवुड ट्री है, जो हमने देखा था सॉफ्टवुड ट्री क्या होता है? सॉफ्टवुड ट्री वो होता है जिससे हम पल्प वगैरह बनाते हैं, फर्नीचर नहीं बनाते, इसके पेपर बन जाता है। ऑलिव्स क्या है? एक साइट्रस फ्रूट है। एलिफेंट्स एक animal of tropical deciduous forest है। Campos tropical grassland of Brazil, हमने कल नाम पढ़े थे कि वो कौन से ग्रासलैंड को कहाँ, कौन सी कंट्री में क्या बोला जाता है। डाउन्स भी टेम्परेट ग्रासलैंड इन ऑस्ट्रेलिया है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद ना आए तो डिसलाइक करके बताएँ कि क्या पसंद नहीं आ रहा, ताकि मैं इंप्रूव कर सकूँ। Thank you.